हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ क्लास इलेवेंथ और बीएससी नीट आईआईटी सबके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वो है मॉलिक्यूलर Orbital Theory. इसको शॉर्ट में एमओटी कहते हैं। तो एमओटी जो है ये वीबीटी के बाद आई थी molecular orbital theory. Molecular orbital theory के पोस्टुलेट बताने से पहले मैं आपको बता दूँ कि इस थ्योरी की ज़रूरत हमें पड़ी क्यों। तो मैं आपको बता दूँ कि वीबीटी ने भी एटॉमिक ऑर्बिटल्स की ओवरलैपिंग और उससे बनने वाले कोवेलेंट बॉन्ड की बात की थी, लेकिन कुछ पॉइंट्स जो थे उनको वीबीटी एक्सप्लेन नहीं कर पाई थी। उसी कमी को दूर करने के लिए बाद में फिर मॉलिक्यूलर Orbital Theory आई थी। तो मैं आपको पहले ये बता देती हूँ कि वीबीटी के ड्रॉबैक्स क्या-क्या थे। तो मैं आपको पहले कुछ पॉइंट बता दूँ कि किन पॉइंट्स को वीबीटी एक्सप्लेन नहीं कर पाई थी। पॉइंट नंबर वन ये है कि वीबीटी ने एटॉमिक ऑर्बिटल की तो बात की, लेकिन वीबीटी जो है वो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल की बात नहीं कर पाई। और पॉइंट नंबर टू, मॉलिक्यूल के मैग्नेटिक बिहेवियर को, उसके मैग्नेटिक बिहेवियर को क्या नहीं कर पाई, एक्सप्लेन नहीं कर पाई। अब वीबीटी ने भी थोड़ा बहुत मैग्नेटिक बिहेवियर बताया था, तो बाद में एमओटी, एमओटी ने इसको वेल एक्सप्लेन किया कि कौन से मॉलिक्यूल हमारे पैरामैग्नेटिक होते हैं और कौन से डायमैग्नेटिक होते हैं। जैसे वीबीटी के अकॉर्डिंग O2 हमारा डायमैग्नेटिक था, डायमैग्नेटिक था, लेकिन यही O2 molecule हमारा एमओटी के अकॉर्डिंग जो है क्या है, पैरामैग्नेटिक है करता है। तो ये क्वेश्चन काफी पूछा जाता है नीट में कि O2 का पैरामैग्नेटिक बिहेवियर किसकी वजह से होता है, क्यों हम इसको पैरामैग्नेटिक एमओटी की हिसाब से मानते हैं। इसके अलावा थर्ड पॉइंट जो वीबीटी नहीं समझा पाई थी वो है स्टेबिलिटी मॉलिक्यूल की। स्टेबिलिटी किस मॉलिक्यूल की कितनी है। जैसे सपोज मैंने यहाँ H2, H2 plus और H2 negative तीन मॉलिक्यूल ले लूँ, तो H2 के बीच कितना बॉन्ड, भाई स्टेबिलिटी डिपेंड करती है डायरेक्ट दो मॉलिक्यूल के बीच बनने वाले बॉन्ड पे। तो जिसके बीच में जितने ज़्यादा नंबर ऑफ बॉन्ड्स होंगे या उनका बॉन्ड ऑर्डर जितना ज़्यादा होगा उतनी ज़्यादा स्टेबिलिटी होती है। किस एमओटी इनके बॉन्ड ऑर्डर को बताती है और उसके बेसिस पे हम ये इजीली डिसाइड कर सकते हैं कि कौन ज़्यादा स्टेबल है। आ, जैसे वीबीटी के अकॉर्डिंग दो मॉलिक्यूल के बीच में बॉन्ड बन सकते थे एक, दो, तीन, तो या तो सिंगल या डबल या ट्रिपल, बस ऐसी बात करती थी वीबीटी। लेकिन एमओटी बड़ी इंटरेस्टिंग बात करती है, दो एटम के बीच बॉन्ड बनेगा डेढ़, दो एटम के बीच बॉन्ड बनेगा ढाई। पॉइंट यानी कि फ्रैक्शनल बॉन्ड ऑर्डर को भी क्या करती है, अज्यूम करती है और मॉलिक्यूल की स्टेबिलिटी को बताने में क्या करती है, हेल्प करती है। तो ये तो थे वीबीटी के कुछ ड्रॉबैक्स, इसीलिए जरूरत पड़ी मॉलिक्यूलर Orbital Theory की। तो अब हम मॉलिक्यूलर Orbital Theory की बात करते हैं। तो अब हम यहाँ पे सबसे पहले देखते हैं कि ये थ्योरी कब और किसने दी थी। तो molecular orbital theory was given by Hund and Mulliken in 1932. MOT is a method for describing the electronic of molecules using quantum mechanics. It is the most versatile theory to explain the nature of covalent bond. Molecular orbital theory Mulliken और हुंड ने दी थी 1932 में। ये एक मेथड है किसी मॉलिक्यूल के इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर को जानने का, जिसमें जो क्वांटम मैकेनिक्स के अकॉर्डिंग जिसका क्या किया जाता है, डिस्क्रिप्शन किया जाता है। और क्वांटम मैकेनिक्स जो है एक मॉडर्न थ्योरी है किसमें, फिजिक्स की। इसके अलावा जो दो एटम के बीच में कोवेलेंट बॉन्ड बनता है उसके नेचर को ये क्या करती है, एक्सप्लेन। अब the main postulate और आइडिया, अब मेन है इस थ्योरी को समझना, तो इस थ्योरी को मैंने पॉइंट वाइज लिख दिया है, यानी कि पोस्टुलेट की फॉर्म में लिख दिया है। अब मैं आपको यहाँ से एक एक पोस्टुलेट पढ़ के सुनाऊँगी और उसको एक्सप्लेन करूँगी यहाँ पे, तो आप ध्यान से सुनिएगा, बहुत ईजी पोस्टुलेट है एमओटी के। तो पोस्टुलेट फर्स्ट कहता है, when two atomic orbitals are approach each other their atomic orbitals lose their identity and mutually overlap to form new orbitals called molecular orbital. An atomic orbital may be considered as an electron wave. अब यहाँ पे पहले मैं फर्स्ट पोस्टुलेट को समझा देती हूँ। तो इसके अकॉर्डिंग ये कह रहा है कि अगर हम मान लें एक हाइड्रोजन प्लस एक हाइड्रोजन, ये मिलके क्या बनाएँगे, H2। अब यहाँ पे जो हाइड्रोजन मैंने यहाँ लिए हैं ये हैं एटम, क्या है ये, दो एटम हैं, तो इनके ऑर्बिटल को हम कहेंगे एटॉमिक ऑर्बिटल। तो इनके जब दो एटॉमिक ऑर्बिटल क्या होंगे, आपस में ओवरलैप होंगे, तो ये H2 का एक क्या बनाएँगे, मॉलिक्यूल बनाएँगे, तो ये मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल कहलाएगा। तो बस सिंपल थ्योरी यही है कि जब दो एटॉमिक ऑर्बिटल आपस में ओवरलैप होते हैं, मिलते हैं, तो उनकी ओवरलैपिंग से एक जो न्यू टाइप का ऑर्बिटल मिलेगा उसको हम कहेंगे मॉलिक्यूल या मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल ये कहलाएगा। तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेगा दो एटॉमिक ऑर्बिटल के ओवरलैपिंग से। अब आगे क्या कह रहे हैं, क्योंकि इसने अभी ऊपर कहा कि ये थ्योरी जो है क्वांटम मैकेनिक्स को यूज करती है, तो क्वांटम मैकेनिक्स के अकॉर्डिंग क्या है मैं आपको ये बता दूँ। तो ये कहता है कि, अ, जो डी ब्रोगली प्रिंसिपल है कि जो इलेक्ट्रॉन है वो वेव और पार्टिकल दोनों की तरह एक्ट करता है। ये थ्योरी जो है वो किसी इलेक्ट्रॉन के वेव नेचर को एक्सप्लेन करती है, जो कि क्वांटम मैकेनिक्स में श्रोडिंजर ने जिस पे एक अपनी क्या दी हुई है, इक्वेशन दी है। इसलिए हम कहते हैं कि एक मॉडर्न थ्योरी पे बेस्ड क्या है, थ्योरी है, तो इसीलिए बहुत ज़्यादा वैलिड भी है। तो ये मानती है कि इलेक्ट्रॉन जो है उसके वेव नेचर को यहाँ पे लिया गया है। तो हमने यहाँ लिखा है an atomic orbital may be considered as an electron, एक एटॉमिक ऑर्बिटल को एक इलेक्ट्रॉन वेव माना गया है। हैविंग अ क्रेस्ट, उस वेव की क्या होगी, अगर कोई वेव मैं यहाँ पे शो करूँ ये तो ये वेव की क्या होगी? हाइट, यानी कि जिसको हम कहेंगे क्रस्ट, और ये वेव का क्या होगा? ट्रो। तो जो इसकी क्रस्ट है इसको हम पॉजिटिव से दिखाएँगे, और जो इसकी ट्रो है, गर्त है, और जो श्रृंग है तो श्रृंग को प्लस से दिखाएँगे और नीचे गर्त को किससे दिखाएँगे? माइनस से। During the process of collisions there could be two possibilities. जब यहाँ पे ये दो वेव्स आपस में मिलेंगी तो यहाँ पे दो पॉसिबिलिटीज होंगी, कह रहा है, यानी कि ये मानता है कि अगर ये एक एटॉमिक ऑर्बिटल है, ये एक एटॉमिक ऑर्बिटल है, तो एक इसकी वेव होगी और एक इसकी वेव होगी। तो ये दो वेव जब क्या करेंगी, एक दूसरे से ओवरलैपिंग करेंगी। आपने फिजिक्स में इंटरफेरेंस पढ़ा होगा, तो इंटरफेरेंस होते हैं कितने टाइप के, व्यतिकरण दो टाइप के होते हैं, एक होता है कंस्ट्रक्टिव और एक होता है डिस्ट्रक्टिव। तो वैसे यहाँ भी एक वेव होगी किसकी, प्लस माइनस पहले एटॉमिक ऑर्बिटल की, एक प्लस माइनस होगी दूसरे ऑर्बिटल की। तो ये दो तरीके से क्या होंगे, कह रहा है ओवरलैप करेंगे, टू पॉसिबिलिटीज होंगी। एक होगी यहाँ पे कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, एक होगा डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, एक होगा संपोषी व्यतिकरण, एक होगा विनाशी व्यतिकरण। जब भी ये दोनों आपस में ओवरलैप करेंगे तो दो टाइप के ऑर्बिटल हमें मॉलिक्यूलर मिलेंगे। एक मिलेगा BMO bonding molecular orbital और एक मिलेगा ABMO anti bonding molecular orbital. तो दो एटॉमिक ऑर्बिटल्स हमारे क्या हो रहे हैं, मिल रहे हैं, और दोनों मिलके क्या बना रहे हैं, दो टाइप के ही मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल को फॉर्म कर रहे हैं। एक बीएमओ बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है और एक एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर क्या है, ऑर्बिटल है। अगर मैं पहली एटॉमिक ऑर्बिटल की wave, wave function psi one को ऐड कर दूँ दूसरे वेव की, दूसरे एटम की वेव फंक्शन में, तो हमेशा हमें बीएमओ मिलेगा। क्या मिलेगा? Bonding molecular orbital. लेकिन अगर मैं इन्हीं की वेव फंक्शन को क्या कर दूँ, माइनस कर दूँ, तो हमें मिलेगा एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। तो जब हम इनको ऐड करते हैं तो ये कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस कहलाएगा। क्या कहलाएगा? कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, यानी कि संपोषी व्यतिकरण। और इसमें जब हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे, तो ये होगा डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, यानी कि हम इनको क्या कर रहे हैं, विनाशी व्यतिकरण कर रहे हैं। तो एक की क्रस्ट होगी तो दूसरे की क्या होगी, ट्रो होगी। इसकी ट्रो होगी तो इसकी क्या होगी, क्रस्ट होगी। तो एक का श्रृंग और एक का गर्त है तो उसे कहते हैं डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। इसका श्रृंग इसके श्रृंग से, इसका गर्त इसके गर्त से मिलेगा तो उसे कहते हैं क्या, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। तो अब मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगी कि जो बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल और एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बन रहे हैं, उनके ओवरलैपिंग के बारे में बता दूं, क्योंकि नीट वगैरह में काफ़ी डीपली पूछा जाता है, तो यहाँ पे थोड़ा सा आप समझ लीजिए। तो अगर मैं मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल की बात कर रही हूँ तो यहाँ पे हम बॉन्डिंग और एंटी बॉन्डिंग दोनों की बात करेंगे। तो बॉन्डिंग के लिए मैंने आपसे कहा था कि दो कि इलेक्ट्रॉन जो है वो वेव की तरह एक्ट करेगा तो उसके हम क्या करेंगे, वेव फ़ंक्शन को ऐड करेंगे। तो वेव फ़ंक्शन को ऐड करेंगे तब जाके हमें क्या मिलेगा, बीएमओ मिलेगा। तो यहाँ पे सपोज़ ये वन एस प्लस है और यहाँ पे क्योंकि हमें बॉन्डिंग चाहिए तो हम इसका प्लस यानी कि इसकी वेव, इस वन एस एटॉमिक ऑर्बिटल की वेव और इस वन एस ऑर्बिटल को हम वेव की तरह प्लस प्लस मान रहे हैं और इनको अगर हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे तो ऐड करने पे हमें इन दोनों के एडिशन पे कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस मिलेगा। तो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस से हमें एक बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेगा। जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल की जो क्या होती है, शेप होती है, वो एटॉमिक ऑर्बिटल पे डिपेंड करती है। तो अगर ये दोनों स्फेरिकल हैं तो ये एक बड़ा स्फीयर बनाएगा, ये प्लस आपस में जुड़ रहे हैं तो ये प्लस प्लस ऐसे जुड़ जाएँगे और बीच में इलेक्ट्रॉन का क्लाउड क्या है यहाँ पे बन जाएगा। अब ऐसे ही हम डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस की बात करें तो मैं इनको माइनस कर दूँगी, तो साई वन प्लस की बजाय साई वन माइनस क्या कर दूँगी, साई टू, तो हमें मिलेगा A B M O, anti bonding molecular orbital. तो यहाँ पे अगर मैं दो ऑर्बिटल को माइनस कर रही हूँ तो यहाँ पे ये ऐसे ओवल शेप आने की बजाय एक नोड बन जाएगा ये, तो ये दो प्लस और यहाँ क्या बन जाएगा माइनस, क्योंकि हम बीच में माइनस कर रहे हैं तो ये हिस्सा दब जाएगा। तो यहाँ पे अगर मैं एक प्लेन बनाऊं तो इसको नोडल प्लेन कहते हैं। नोडल प्लेन वो जगह होती है जहाँ पे इलेक्ट्रॉन पाए जाने की प्रोबेबिलिटी या संभावना बिल्कुल ज़ीरो होती है। अब हम पी ऑर्बिटल की बात करते हैं, तो इसके पी ऑर्बिटल की जब मैं दो वेव्स को या दो ऑर्बिटल को कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस से क्या करूँगी, ऐड करूँगी, तो इसका प्लस लोब ऊपर आ जाएगा और माइनस लोब नीचे आ जाएगा। तो ये बीच में हमें एक नोडल प्लेन मिलेगा बॉन्डिंग और मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में। लेकिन जब मैं इन्हीं पी ऑर्बिटल को डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में शो करूँ तो डिस्ट्रक्टिव के लिए हम इसको माइनस कर देंगे, तो प्लस प्लस माइनस माइनस ऐसे ना आकर के इस तरीके से अरेंज हो जाएँगे। तो प्लस माइनस प्लस माइनस और बीच में कितने नोड आ जाएँगे, दो, एक नोडल प्लेन ऐसे आ जाएगा, एक नोडल प्लेन ऐसे आ जाएगा। तो हमें टू नोडल प्लेन यहाँ पे क्या होंगे, ऑब्टेन होंगे, टू नोडल प्लेन ऑब्टेन होंगे, इसको कहेंगे एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। तो इस तरीके से ओवरलैपिंग होती है ऑर्बिटल्स की, एटॉमिक ऑर्बिटल्स की, जो हमें एंटी बॉन्डिंग और बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर क्या देते हैं, ऑर्बिटल। एक चीज और बता दूँ, बीएमओ जो बनते हैं बॉन्डिंग, वो हमेशा लो एनर्जी के होते हैं और हमेशा स्टेबल ज़्यादा होंगे, क्योंकि लो एनर्जी पे स्टेबिलिटी ज़्यादा होती है। और एंटी बॉन्डिंग जो होंगे वो हाई एनर्जी के होंगे और अनस्टेबल ज़्यादा होंगे। तो इसको समझ लेते हैं यहाँ पॉइंट से, मैंने लिखा है point number A, first case जब बीएमओ बनेगा तो when the electron waves of the combining atoms are in phase, यानी कि जिन दो एटॉमिक ऑर्बिटल को हम क्या कर रहे हैं, कंबाइन कर रहे हैं, अगर उनके वेव्स क्या हैं, एक ही फ़ेज़ में हैं, एक ही फ़ेज़ का मतलब that is both have positive amplitude, एम्पलीट्यूड हो गया इसका आयाम तो दोनों अगर पॉजिटिव से पॉजिटिव मिल रहा है, निगेटिव से निगेटिव मिल रहा है तो इसको कहेंगे एक ही फ़ेज़ में, यानी कि पॉजिटिव एम्पलीट्यूड कहेंगे। Then the attractive molecular orbital of low energy is formed. तो उस टाइम पे जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेगा वो क्या बनेगा, लो एनर्जी का बनेगा, यानी कि इसको हम कहेंगे कि लो एनर्जी का क्या होगा, ऑर्बिटल होगा। तो इसको कहते हैं, कह रहा है this is called bonding molecular orbital. तो psi one plus psi two यानी कि दोनों को जब ऐड करेंगे तो बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेगा। अब ए बी एम ओ हम बात कर रहे हैं एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल की, तो इसमें क्या होता है, when the electron waves of the combining atoms are not in phase, अगर हमारा इलेक्ट्रॉन वेव्स जो हैं, जो कंबाइन हो रहे हैं एटम्स, उनकी इलेक्ट्रॉनिक वेव ये हैं कंबाइन होने वाले एटम, तो इनकी जब ये वेव्स जो हैं ये क्या होती हैं, कह रहा है not in phase, ये फ़ेज़ में नहीं होंगी। One possesses a positive amplitude, एक का हम लेंगे अगर पॉजिटिव एम्पलीट्यूड इस तरीके से, अगर मैं एक का पॉजिटिव ले रही हूँ एम्पलीट्यूड और दूसरे का क्या ले रही हूँ, निगेटिव एम्पलीट्यूड, यानी कि प्लस के साथ माइनस और माइनस के साथ क्या आ रहा है, प्लस, तो इसको कहते हैं डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। तो ये क्या होता है, हमेशा हाई एनर्जी का होता है। तो इससे क्या होगा, a negative amplitude, thus a repulsive orbital of higher energy is formed. तो इसकी एनर्जी हमेशा क्या होगी, हाई होगी। Are called anti bonding molecular orbital. तो psi anti bonding equal to हो जाएगा psi one minus psi two. अब लेते हैं पॉइंट नंबर टू। तो पॉइंट नंबर टू कहता है molecular orbitals are the energy state of a molecule in which the electrons of the molecule are filled. Molecular orbital वो एनर्जी की एक स्टेट होती है मॉलिक्यूल की जिसमें इलेक्ट्रॉन क्या किए जाते हैं, फिल्ड किए जाते हैं। जैसे कि मैं आपको बता दूँ, ये एक एटॉमिक ऑर्बिटल है हाइड्रोजन का, ये भी एक एटॉमिक ऑर्बिटल है हाइड्रोजन का। इन दोनों को जब हम क्या करेंगे, ओवरलैप करेंगे, तो ये नए भी कितने टाइप के ऑर्बिटल बनाएँगे, ऊपर वाले पॉइंट के अकॉर्डिंग दो टाइप के, एक होगा एंटी बॉन्डिंग और एक होगा बॉन्डिंग। तो जिसकी एनर्जी लो होगी वो होगा बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल और जिसकी एनर्जी हाई होगी वो होगा एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। और दूसरा पॉइंट कह रहा है कि ये जो होते हैं एमओटी, ये केवल एमओटी जो है ये केवल एनर्जी की स्टेट को बता रही है कि कौन सा मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल हाई एनर्जी पे होगा और कौन सा लो पे होगा और इलेक्ट्रॉन कैसे फिल्ड किए जाएँगे। अब हम लेते हैं point number three, only those atomic orbitals can combine to form molecular orbitals which have comparable energies. तो आप इसको अंडरलाइन कर दीजिए, comparable energies and proper orientation. तो आपको दो कंडीशन यहाँ पे दी गई है, एक तो जिन ऑर्बिटल को हम कंबाइन कर रहे हैं तो उनकी एनर्जी इक्वल या ऑलमोस्ट इक्वल होनी चाहिए। अब ओरिएंटेशन और एनर्जी क्या है मैं आपको समझा दूं। जैसे हमारे पास एक ऑर्बिटल है वन एस, एक ऑर्बिटल है टू एस। अब वन एस की एनर्जी कम होती है किसकी कंपेयर में, टू एस की, तो वन एस वाला कभी भी टू एस वाले से ओवरलैप नहीं करेगा, यानी कि इन दोनों की एनर्जी कंपेरेबल नहीं है, इक्वल नहीं है। ऐसे ही ओरिएंटेशन से इसका मतलब है जैसे पी एक्स, पी के थ्री ऑर्बिटल होते हैं, पी एक्स, पी वाई और पी जेड, तो पी एक्स वाला केवल पी एक्स से ओवरलैप कर सकता है, लेकिन पी वाई वाला कभी भी पी एक्स वाले से ओवरलैप नहीं कर सकता, या पी एक्स वाला पी जेड वाले से ओवरलैप नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि तीनों की डायरेक्शन क्या होती हैं, अलग-अलग होती हैं, तीनों की ओरिएंटेशन स्पेस में अलग-अलग होते हैं। पी एक्स वाले की ओरिएंटेशन पी एक्स जैसी होगी, पी वाई की पी वाई जैसी होगी और पी जेड की पी जेड जैसी होगी। तो ये आपस में ओवरलैप कर सकते हैं, लेकिन पी एक्स वाला पी वाई और पी जेड वाले से कभी भी ओवरलैप नहीं करेगा। अब हम आते हैं पॉइंट नंबर फोर्थ में, the number of molecular orbitals formed is equal to the number of combining atomic orbital. बहुत सिंपल है कि हम जितने नंबर में, अ, एटॉमिक ऑर्बिटल को कंबाइन कर रहे हैं तो हमें मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल भी उतने ही क्या मिलेंगे, नहीं मिलेंगे। अब मैं दो एटॉमिक ऑर्बिटल को कंबाइन कर रही हूँ तो मुझे मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल भी दो मिलेंगे, लेकिन एनर्जी इनकी क्या होगी, डिफरेंट होगी। एक बी एम ओ मिलेगा और एक ए बी एम ओ मिलेगा। नेक्स्ट है the molecular orbital are polycentric. जो नए मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बन रहे हैं वो एटॉमिक ऑर्बिटल को मिला के बन रहे हैं, तो पॉलीसेंट्रिक होंगे। They surround the nuclei of the combining atoms and the electrons are considered moving over the whole nuclear system instead of moving around a particular nuclei. अब एटॉमिक ऑर्बिटल के ओवरलैपिंग से मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बने हैं तो वो पॉलीसेंट्रिक होंगे, और जो इलेक्ट्रॉन की जो क्या होंगे, जो इलेक्ट्रॉन सराउंड करेंगे उनके ऊपर जो मूव करेंगे वो एक पर्टिकुलर न्यूक्लियस के ऊपर ना होकर के होल न्यूक्लियस के ऊपर क्या करेंगे, मूव करेंगे। नेक्स्ट है sixth point, a molecular orbital can accommodate a maximum of two electrons. The shape of molecular orbital depends upon the shape of combining atomic orbital. बहुत सिंपल रूल है कि ये कह रहा है कि एक मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल जो बनेगा, चाहे वो बी एम ओ बने चाहे वो ए बी एम ओ बने, तो जो भी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेगा वो ज़्यादा से ज़्यादा उसमें कितने इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं, दो इलेक्ट्रॉन। दो से ज़्यादा एक ऑर्बिटल में, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में कभी भी इलेक्ट्रॉन नहीं रह सकते हैं। तो एक मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल केवल दो ही इलेक्ट्रॉन को ऑक्यूपाई करेगा। और एक चीज़ और कह रहा है कि जो इस मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का शेप होगा वो शेप डिपेंड करेगा कि किस एटॉमिक ऑर्बिटल से मिलके ये बना है। अगर ये एस और एस से बना है, वन एस वन एस, तो इसका जो एमओ बनेगा वो भी एस यानी कि स्फेरिकल शेप का होगा।
अगर हमारे पी एक्स और पी पी एक्स आपस में ओवरलैप हो रहे हैं तो इसका मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल भी डम्बल शेप बनेगा। मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल की जो ज्योमेट्री या शेप होगा, वो डिपेंड करेगा एटॉमिक ऑर्बिटल की शेप पे, जिनके ओवरलैपिंग से वो बना है। अब है point number seventh the filling of molecular orbital in molecule takes place in accordance with Aufbau principle Pauli exclusion principle and Hund's rule ये तीनों रूल आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़े हैं। तो एमओटी में जो भी बीएमओ या एबीएमओ यानी कि मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स बने हैं, वो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल तीन रूल के अकॉर्डिंग फिल किए जाते हैं, तीन रूल के अकॉर्डिंग। पहला तो अबाउ रूल। अब अबाउ रूल क्या होता है? अबाउ रूल कहता है कि इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो एनर्जी के इंक्रीजिंग ऑर्डर में फिल किए जाते हैं, यानी कि ऊर्जा के बढ़ते क्रम में भरे जाते हैं। कहने का मतलब है बीएमओ की एनर्जी कम होती है, एबीएमओ की एनर्जी क्या होती है? ज़्यादा होती है। तो जब तक बीएमओ में इलेक्ट्रॉन नहीं भरेंगे, पूरे नहीं भरेंगे, तब तक का एबीएमओ में इलेक्ट्रॉन नहीं जाएंगे। तो पहले लोअर एनर्जी में भरेंगे, फिर कहाँ भरेंगे? हायर एनर्जी में। सेकंड कह रहा है Pauli exclusion principle. Pauli exclusion principle कहता है कि अगर एक ऑर्बिटल में हम दो इलेक्ट्रॉन को फिल कर रहे हैं तो हमेशा एक अपवर्ड होगा और एक क्या होगा? डाउनवर्ड होगा, यानी कि दोनों की डायरेक्शन एक दूसरे के क्या होगी? अपोजिट होगी। तो इसलिए इसके लिए और इसके लिए, क्योंकि ये दोनों अगर एक ही ऑर्बिटल में है तो एन एल एम की वैल्यू अगर सेम होगी भी तो एस की वैल्यू हमेशा क्या होगी? अलग होगी। क्योंकि ये अपवर्ड है तो एस की वैल्यू प्लस हाफ होगी और ये डाउनवर्ड है तो एस की वैल्यू क्या होगी? माइनस हाफ। तो ये पॉली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल को भी फॉलो कर रहे हैं कि दोनों इलेक्ट्रॉन जो हैं वो पैरेलल स्पिन में ना भर के बल्कि एंटी पैरेलल स्पिन में, यानी कि वो ऐसे पैरेलल ना भर के एंटी पैरेलल स्पिन में क्या होंगे? भरे जाएंगे, ऐसे नहीं भरे जाएंगे। और अगला रूल यहाँ लग रहा है हुंड्स रूल। अब हुंड्स रूल नॉर्मली एस में तो हम इसको शो कर नहीं सकते हैं क्योंकि एस में एक ही ऑर्बिटल होता है। तो अगर हम बात करें पी ऑर्बिटल की, ये पी एक्स है और ये पी वाई है और हमें इसमें चार इलेक्ट्रॉन या तीन इलेक्ट्रॉन भरने हैं, तो हम इसमें पहले ही यहाँ दो इलेक्ट्रॉन नहीं भरेंगे, पहले हुंड के अकॉर्डिंग पहले दोनों में, क्योंकि ये सेम एनर्जी के हैं, तो पहले यहाँ एक इलेक्ट्रॉन भरेंगे, फिर यहाँ एक भरेंगे, फिर जाके यहाँ क्या होगी? पेयरिंग। तो हुंड रूल कहता है जब तक सभी में एक एक इलेक्ट्रॉन ना भर जाए तब तक का पेयरिंग इलेक्ट्रॉन की नहीं करनी है। I hope आपको ये तीनों रूल समझ में आ गए होंगे। अब हम आते हैं point number eight, the bonding molecular orbital are represented by sigma pi etc, whereas the corresponding molecular orbital are represented by sigma star pi star etc. अब ये क्या कह रहे हैं? बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल होते हैं वो होते हैं सिग्मा और पाई, और यहाँ कोई ऑर्बिटल कंसीडर नहीं किए जाते हैं, एक होगा सिग्मा और एक होगा पाई।
लेकिन जो anti bonding molecular orbital high energy वाले उनको रिप्रेजेंट करेंगे कह रहा है सिग्मा स्टार और पाई स्टार से। तो इनमें स्टार लग जाएगा हाई एनर्जी को शो करने के लिए और बॉन्डिंग में क्या करेंगे सिग्मा और पाई। तो यही एट्थ पॉइंट है। अब आता है energy level of molecular orbitals. तो अगर हम इनके एनर्जी लेवल को नहीं पढ़ेंगे तो हमें इनके मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम बनाने नहीं आएँगे। तो इनके डायग्राम सीखने के लिए ये एनर्जी हमें याद होनी चाहिए, एनर्जी का ऑर्डर। तो इसके टू केसेस मैंने यहाँ लिखे हैं। अगर हमारे पास एटॉमिक नंबर सेवन से लेस या उससे क्या है इक्वल है, तो सबसे पहले आएगा सिग्मा वन एस, फिर उससे ग्रेटर आएगा उसका एंटी। ये ये मैं आपको बता दूं, ये एनर्जी लेवल मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का है, ना कि एटॉमिक ऑर्बिटल का। तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में बॉन्डिंग और एंटी बॉन्डिंग दोनों केसेस आएंगे। तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में जो स्टार लगे वाले हैं वो एंटी बॉन्डिंग है और जो बिना स्टार के हैं वो क्या है हमारे बॉन्डिंग है। तो आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, तो पहले सिग्मा वन एस, ये है बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, फिर इससे ग्रेटर एनर्जी होगी सिग्मा स्टार वन एस यानी कि इसका एंटी बॉन्डिंग, फिर आएगा सिग्मा टू एस इससे ज़्यादा एनर्जी पे, फिर आएगा इसी का anti bonding sigma star two S, फिर इससे ग्रेटर में आएगा पाई टू पी एक्स और पाई टू पी वाई। ये दोनों मैंने एक ब्रैकेट में लिखे हैं, ये दोनों ब्रैकेट में इसलिए हैं क्योंकि दोनों की एनर्जी क्या होती है, इक्वल होती है। और उसके बाद इससे ग्रेटर एनर्जी पे आएगा सिग्मा टू पी जेड, क्योंकि इन तीनों में कहीं स्टार नहीं है तो ये बॉन्डिंग ऑर्बिटल है। अब इन्हीं के एंटी बॉन्डिंग लिखेंगे तो एंटी बॉन्डिंग की एनर्जी इनसे ज़्यादा होगी, ग्रेटर देन में आएगा, तो ये pi star two P X हो जाएगा, ये इक्वल होगा किसके, pi star two P Y, और ये ग्रेटर होगा, इससे ज़्यादा होगा sigma star two P Z. अब सेकंड है, अगर एटॉमिक नंबर सेवन से क्या है, ग्रेटर है, ज़्यादा है, तो ये हो जाएगा sigma one S, sigma star one S, sigma two S, sigma star two S, यानी कि एक बॉन्डिंग, फिर एंटी बॉन्डिंग, फिर टू एस का बॉन्डिंग, फिर टू एस का एंटी बॉन्डिंग। अब यहाँ थोड़ा सा सीक्वेंस चेंज हो जाएगा, ये सिग्मा टू पी जेड जो पहले बाद में था वो यहाँ पहले आ जाएगा, sigma two P Z bonding पहले आएगा और ये बॉन्डिंग बाद में आएंगे हायर एनर्जी पे, और उसके बाद एंटी बॉन्डिंग में ये पहले आएगा two P X sigma star और टू पी वाई बराबर वाले पहले आ जाएंगे, और sigma star two P Z हमेशा क्या आएगा, हाई, क्योंकि सिग्मा स्टार की जो एंटी बॉन्डिंग की एनर्जी होती है वो पाई वालों से क्या होती है, ज़्यादा होती है। पॉइंट नंबर नाइन है, तो ये कह रहा है if all the electrons in a molecule are paired then the substance is diamagnetic. अगर किसी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में सारे इलेक्ट्रॉन पेयर्ड हैं तो पेयर्ड होंगे तो उसमें वो क्या होगा, टोटली डायमैग्नेटिक होगा। On the other hand if there are unpaired electron, अगर किसी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन है, तो वो उसको हम कहेंगे पैरामैग्नेटिक, यानी कि वो क्या होगा, पैरामैग्नेटिक होगा। जैसे H two, H two plus और एच टू माइनस। तो बस हमें ये देखना है कि ये एक मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है, ये एक मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है, अगर दोनों इलेक्ट्रॉन पेयर्ड हैं तो ये डायमैग्नेटिक कहलाएगा। क्या कहलाएगा, डायमैग्नेटिक। लेकिन अगर एक ही इलेक्ट्रॉन है, अनपेयर्ड है, तो इसको पैरामैग्नेटिक कहेंगे। लेकिन डाई और पैरा देखने के लिए एटॉमिक ऑर्बिटल को नहीं देखेंगे, बल्कि किसको देखेंगे, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल को। अब आते हैं बॉन्ड ऑर्डर, ये तो थ्योरी के पोस्टुलेट कंप्लीट हो चुके हैं, तो नाइन पोस्टुलेट यहाँ पे मैंने आपको समझा दिए हैं। अब बात करते हैं बॉन्ड ऑर्डर की। तो बॉन्ड ऑर्डर बहुत जरूरी है कि कभी कभी भी हम कोई एमओ डायग्राम बनाते हैं तो उसके साथ उसका बॉन्ड ऑर्डर जरूर निकालते हैं उसकी स्टेबिलिटी बताने के लिए। तो बॉन्ड ऑर्डर क्या होता है? The number of bonds present between two atoms is called bond order. तो किसी भी दो एटम के बीच में, सपोज ए और बी कोई दो एटम है, इनके बीच में जितने नंबर ऑफ बॉन्ड प्रेजेंट होंगे उसको बॉन्ड ऑर्डर कहेंगे। तो अगर इनके बीच में एक बॉन्ड है तो इसका बॉन्ड ऑर्डर एक हो जाएगा, अगर डबल बॉन्ड है तो इसका बॉन्ड ऑर्डर दो हो जाएगा, अगर यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड है तो इसका बॉन्ड ऑर्डर क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। तो ये बॉन्ड ऑर्डर कहलाता है। दो एटम के बीच में बॉन्ड की नंबर या संख्या को हम कहते हैं बॉन्ड ऑर्डर। तो बॉन्ड ऑर्डर निकालने का एक फॉर्मूला है N B minus N A upon two. अब एन बी क्या है? Number of electron in bonding molecular orbit. B M O में कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो नोट करेंगे डायग्राम से, माइनस करेंगे number of electron present in anti bonding molecular orbital. A B M O में कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है उसको देख लेंगे, अपॉन क्या कर देंगे टू। इसको मैं आपको एग्जाम्पल से समझा देती हूँ। बॉन्ड ऑर्डर से रिलेटेड आप एक दो फैक्ट याद कर लीजिए कि बॉन्ड ऑर्डर प्रोपोर्शनल होता है स्टेबिलिटी ऑफ मॉलिक्यूल के। अब कैसे ये स्टेबिलिटी को कैसे बढ़ाती है मॉलिक्यूल? प्रोपोर्शनल मतलब अगर बॉन्ड ऑर्डर बढ़ेगा तो स्टेबिलिटी भी बढ़ेगी, तो स्टेबिलिटी बढ़ने का मतलब बॉन्ड जितने ज्यादा होंगे मॉलिक्यूल उतना ज्यादा स्टेबल होगा। क्यों? सिंगल बॉन्ड को तोड़ना इजी है कंपेयर टू डबल बॉन्ड, और डबल बॉन्ड को तोड़ना भी इजी है कंपेयर टू ट्रिपल बॉन्ड। तो सबसे ज्यादा बॉन्ड ऑर्डर ट्रिपल बॉन्ड का हो गया, तीन बॉन्ड है इनके बीच में, तो ये सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड माना जाएगा। इसको तोड़ने के लिए एनर्जी बहुत ज्यादा लगेगी, इसलिए हम कहेंगे कि इसकी बॉन्ड एनर्जी ज्यादा होने से इसकी स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा होगी। फिर सेकंड नंबर पे डबल बॉन्ड की और लास्ट में किसकी होगी, सिंगल बॉन्ड की। सेकंड है bond order directly proportional to bond dissociation energy. Bond dissociation energy भी बॉन्ड को तोड़ने के लिए कितनी एनर्जी रिक्वायर्ड होती है, तो सिंपली सिंगल बॉन्ड है तो इजीली ब्रेक हो जाएगा, डबल है तो थोड़ी ज्यादा एनर्जी लगेगी और ट्रिपल है तो बहुत ज्यादा एनर्जी लगेगी। Third, bond order is inversely proportional to bond length. तो बॉन्ड लेंथ बॉन्ड ऑर्डर के अपोजिट यानी कि व्युत्क्रमानुपाती होता है। अगर बॉन्ड ऑर्डर या बॉन्ड की संख्या बढ़ेगी तो बंध की लंबाई कम होगी। जैसे सिंगल है तो इसकी लेंथ सबसे ज्यादा होगी, डबल है तो इसकी लेंथ कम हो जाएगी और ट्रिपल है तो इनकी इसकी लेंथ सबसे कम होगी। अब हम यहाँ पे इन सारे पॉइंट को समझने के लिए जितने पोस्टुलेट हमने पढ़े एक एग्जाम्पल ले लेते हैं हाइड्रोजन का। तो ये मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम को बताने के लिए homo nuclear and heteronuclear molecule की मॉलिक्यूल की स्टेबिलिटी और उनके एमओ डायग्राम को एक्सप्लेन करती है एमओटी। तो अभी हमने होमो न्यूक्लियर मॉलिक्यूल लिया है। होमो मतलब जो सेम एटम से मिलके बने हो। तो H2 molecule H और H atom से मिलके बना है, सिमिलर टाइप के एटम है, तो H2 molecule बनाएंगे। अगर हम यहाँ पे इसका एमओ डायग्राम देखें तो हम एक हाइड्रोजन यहाँ ले लेंगे, एक हाइड्रोजन हम यहाँ ले लेंगे। तो हाइड्रोजन का अगर हम कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो ये होता है वन एस वन। तो वन एस वन इसका कॉन्फ़िगरेशन है, तो वन एस मैंने यहाँ ले लिया, इसका वन एस मैंने यहाँ ले लिया। तो ये दोनों एटॉमिक ऑर्बिटल फर्स्ट पोस्टुलेट के अकॉर्डिंग एक दूसरे से ओवरलैप करेंगे। तो ओवरलैप करेंगे तो इक्वल नंबर में दो मॉलिक्यूलर क्या बनाएंगे, ऑर्बिटल बनाएंगे। एक बनेगा बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बीएमओ, जिसकी एनर्जी क्या होगी, एटॉमिक ऑर्बिटल से कम होगी। सिग्मा और पाई मैंने आपको बताया था कि मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल होते हैं, ना कि एटॉमिक। एटॉमिक होते हैं one S, two S, two P. Sigma one S bonding का नीचे आ जाएगा एटॉमिक ऑर्बिटल से, और सिग्मा स्टार वन एस कहाँ चला जाएगा, एटॉमिक ऑर्बिटल से ऊपर, क्यों, क्योंकि A B M O anti bonding की एनर्जी एटॉमिक से ज़्यादा होती है। अब हम इसमें इलेक्ट्रॉन फिल करेंगे तो ये इसकी एनर्जी का इंक्रीजिंग ऑर्डर होगा। तो ये अबव के अकॉर्डिंग है, अबव के अकॉर्डिंग हम इसमें इलेक्ट्रॉन की फिलिंग करेंगे। तो ये लो एनर्जी में इलेक्ट्रॉन पहले भरेगा और बाद में कहाँ बने भरेगा, हाई एनर्जी में। तो यहाँ पे वन एस में एक इलेक्ट्रॉन होगा, हाइड्रोजन में एक इलेक्ट्रॉन होता है, यहाँ भी वन एस में एक इलेक्ट्रॉन होगा। तो वन एंड वन कितने हो गए, टू इलेक्ट्रॉन्स। तो ये चले जाएंगे बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में। तो ये पहले लोएस्ट अबव के अकॉर्डिंग पहले लोअर एनर्जी लेवल में भरेंगे, अगर यहाँ पूरे भर जाएं तब ये एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में जाएंगे, लेकिन हमारे पास दो ही इलेक्ट्रॉन हैं तो ये नीचे भर जाएंगे, ऊपर कुछ नहीं बचेगा। तो ये हो गया हाइड्रोजन का मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम। अब हम निकालते हैं इसका बॉन्ड ऑर्डर। तो बॉन्ड ऑर्डर के लिए हम लगाएंगे N B minus N A upon two. तो बॉन्डिंग में देखो कितने इलेक्ट्रॉन हैं, दो, तो दो रख देंगे। एंटी बॉन्डिंग में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, जीरो, तो जीरो रख देंगे। अपॉन टू फॉर्मूले में ही है तो टू माइनस जीरो टू आ जाएगा, अपॉन टू तो टू वन, टू वन जा टू, तो वन आ जाएगा। वन बॉन्ड ऑर्डर आने का मतलब ये है कि दो हाइड्रोजन एटम के बीच में कितना बॉन्ड होंगे, एक, तो एक इसका क्या है, बॉन्ड ऑर्डर है। तो ये था इसका एक एग्जाम्पल और एमओटी के पोस्टुलेट। तो I hope आपको ये थ्योरी काफ़ी अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करके बताइए।